आज मैं जापानी मूवी एक्सप्लेन कर रही हूँ, जिसका नाम है योर नाम कैसा हो कि जब आपको पता चले कि आपकी सोल एक बॉडी से निकाल के दूसरी बॉडी में जा रही है, वो भी ऊपर से पैरेलल टाइम के अंदर, यानी कि इस मूवी के अंदर दो टाइमलाइन चल रही है, एक 2013 की और इसी के साथ में एक 2016 की। तो कैसा होगा कि जब एक लड़का एक लड़की की बॉडी में ए जाए और एक लड़की एक लड़के की बॉडी में ए जाए। मूवी के स्टार्टिंग एक लड़की से होती है जिसका नाम मिक्स हुआ था। रात होने पे उसने एक ऐसा सपना देखा था जिसके बड़े में उसे कुछ भी याद नहीं है। इसी के साथ उसे बहुत अजीब लगता है जब वो खुद ही की बॉडी के अंदर उठाती है। उसकी छोटी बहन उसे बुलाने के लिए आई है और उसकी बहन को लगता है कि आज वो बिल्कुल सही बिहेव कर रही है। कल ना जान किस तरीके का बिहेव कर रही थी। वो बाहर आई बताती है कि वो लेट हो गई है और कल से वो जल्दी उठ के खाना बना भी देगी। मिर्च वो अपनी छोटी बहन और अपनी ग्रैंडी एम के साथ रहती है। उसकी मॉम की डेथ हो गई और उसकी फादर मेयर बने के चक्कर में फंस गए हैं। ब्रेकफास्ट के टाइम पे टीवी के न्यूज पर बताया जाता है कि कैसे इनके गाँव के अंदर बहुत ही एक धूमकेतु गिरने वाला है। वो धूमकेतु इस बार अर्थ के इतना ज्यादा पास में होगा कि सब उसे देख सकते हैं। स्कूल जान से पहले उसे उसकी फ्रेंड्स भी मिलते हैं। इसी के साथ जब वो स्कूल पहुंच जाती है तो टीचर यहाँ पे कुछ पढ़ा रही थी, जहाँ पे जैसे वो मिक्स हुआ का नाम लेती है तो मितवा खड़ी हो जाती है। पता चला है कि कल में जो अपने नाम पहचान से भी इनकार कर रही थी, साथ ही में उसे अपनी नोटबुक पे ये भी लिखा हुआ दिखाई देता है कि तुम कौन हो। स्कूल के बाद में जब वो फ्रेंड्स के साथ बैठी थी तो उसके फ्रेंड्स उसे बताते हैं कि कैसे कल उसकी हालात बहुत ज्यादा बुरी थी। ऐसा लग रहा है कि उसका कोई एक्सीडेंट हुआ है या फिर उसकी याददाश्त चली गई थी, क्योंकि कल वो अपनी बाल भी पूरी तरीके से खोल के आई थी और अजीब तरह की कभी यह कर रही थी। लेकिन मितवा को तो पता ही नहीं है कि कल आखिर उसने किया क्या था। मिक्स वजह इस फैमिली से बिलोंग करती है। वो टेम्पल के कुछ ट्रेडिशंस को हमेशा फॉलो किया करते थे, जैसे कि रात होने में टेम्पल के अंदर डांस करना, जहाँ पे पूरे गांव के लोग इकट्ठा होते हैं और उसे एक रिचुअल की तरह समझते हैं। साथ ही एक ऐसा ट्रेडिशन भी था जिससे कि वो लोग चावल की वाइन बनाया करते थे, लेकिन क्लास के बाकी बच्चों को ये चीज बहुत बेकार लगा करती थी। मित्रों को भी इस चीज से काफी ज्यादा एम्बारासमेंट होता है। मितवा को हमेशा से टोक्यो जाना था, ये बात वो खुद की बहन को भी बताती है तो उसकी छोटी बहनों से अलग अलग मीडिया दिया करती थी कि कैसे लोग पैसे कमाने के बाद में टोक्यो आराम से जा सकते हैं, लेकिन मितवा ऐसा कम नहीं कर सकती है। उसकी बहन छोटी थी, इसी कारण कुछ भी का दिया करती थी, लेकिन वो उसे दिन बहुत जोर से चिल्लाती और प्रिय करती है कि भगवान मुझे अगले जन्म में एक लड़का बना के भेजना, वो भी टोक्यो जैसे शहर के अंदर, क्योंकि उसे गांव के अंदर ना तो कोई कैफे थे, ना ही कोई अच्छे से क्लब थे, नहीं बच्चों के घूमने की कोई जगह थी। जब वो घर आकर सोड़ी और अगले सुबह उठाती है तो उसके बॉडी बिल्कुल ट्रांसफॉर्म हो चुकी थी, यानी कि उसकी सोल एक लड़की की बॉडी के अंदर चली गई थी। वह लड़का टोक्यो शहर में ही राहत है जिसका नाम ताकि था। ये लड़का अंदर से मिक्स हुआ ही था। बाहर आने के बाद उसे इस लड़के की फादर मिलते हैं, जहाँ पे उसके फादर उसे यह बता के जाते हैं कि आज स्कूल के अंदर देरी बिल्कुल मत करना। अब मिर्च हुआ जो कि एक लड़का बन चुकी है, यानी कि वो टंकी की बॉडी में है, तो उसे ताकि की लाइफ स्टाइल अपना नहीं पड़ती है। वो स्कूल जाती है जहाँ पर कुछ लड़कियों से पहचान जाते हैं, इसी के कारण वो मिश्रा को साथ लेकर जान लगता है। वो लोग ताकि की बॉडी से पूछते हैं, यानी कि ताकि उनका फ्रेंड हुआ करता था कि क्या वो कैसे चलना चाहेगा, लेकिन जो असली वाला ताकि था वो कभी भी कैफेस वगैरह नहीं जय करता था, लेकिन मिस हुआ के साथ में तो ये टोक्यो के कैफे वगैरह देखना पहले बार हो रहा था। इसी कारण वो बड़ी एक साइड होके कैसे चली जाती है, लेकिन तब उसे पता चला है कि जिसकी बॉडी के अंदर वह कम करने के लिए भी जाता है और आज वो कम पे लेट भी हो गया है, लेकिन उसे ये नहीं पता कि आखिर वो कम पे जाता कहाँ पर है। इसी कारण वो अपने दोस्तों से पूछता है और इस बात पे उसके दोस्तों को बहुत हंसी आई है कि आखिर यह क्या रहा है, जिसके बाद ताकि की बॉडी जहाँ पे कम किया करता था वहीं पे मिस हुआ भी पहुँच जाती है। वह सेल के अंदर एक रेस्टोरेंट था जहाँ पे वो वेटर का कम किया करता था। अब मैं सुबह को तो ये कम बिल्कुल भी नहीं पता था, इसी की कारण वो कई बार गड़बड़ भी करता जा रहा था। एक गड़बड़ के अंदर वो ऑलमोस्ट सर कम खराब करने ही वाली थी, तभी वहाँ पे सबसे सीनरी जिनका नाम इसको को दे रहा था वहाँ के बाद संभल लेती है और मितवा को समझती है कि आज तो बड़ी गड़बड़ से बैग गए हम। मितवा हद से ज्यादा तक जाती है और कहानी ये लड़का उसे भूल ना जाए, इसी के कारण वो उसे लड़के के हाथ पे अपना नाम मितवा लिख देती है। लेकिन अगली सुबह उठने पर उसे पता चला है कि वो वापस से अपनी बॉडी के अंदर ही उठी है। इस बात से पता चला है कि इनकी बॉडी जब भी सफल हो रही है तो वो एक एक दिन के गैप के अंदर हो रही है। दूसरी तरफ वो लड़का भी जब के देखा है तो अपने हाथ से मिक्स हुआ लिखा हुआ दिखाई देता है। उसे भी कहानी ना कहानी ग रहा था कि उसके सपनों में कोई ना कोई तो गड़बड़ हो रही है, क्योंकि वो जब अपने स्कूल में जाता है या फिर अपने रेस्टोरेंट के अंदर जाता है तो वहाँ जो उसने प्रकृति कलकारी थी आसपास के लोगों से सब कुछ बताते हैं ताकि गांव के अंदर आके मिस हुआ की लाइफ जीता था। वहीं पे मिस वर्ल्ड टोक्यो के अंदर राखी ताकि की लाइफ जी रही थी। मित्रों हमेशा से पसंद था, इसी के कारण वो ताकि के कई सारे पैसे खर्च कर देती है। वहीं पे ताकि भी मिस हुआ की लाइफ के साथ में छेड़छाड़ कर रहा था। मिस हुआ असलियत के अंदर किसी भी लड़के से बात नहीं किया करती थी, लेकिन ताकि जो की मिक्स हुआ की बॉडी के अंदर था वो गांव के अंदर जाकर सभी लोगों से बातचीत करना, लड़कों से फ्रेंडशिप करना, ऐसे सारी कम कर दिया करता था। अब ये दोनों ही एक दूसरे की लाइफ में कोई वापस से मैच ना क्रिएट करें, इसी के कारण ये दोनों एक दूसरे के लिए नोट्स छोड़ के जाते हैं कि उन्होंने पूरे दिन के अंदर क्या किया है और अगले दिन इन्हें क्या करना है। दोनों ही परेशान थे कि दोनों एक दूसरे की बॉडी के साथ में कुछ तो गलत कर रहे हैं। काफी दोनों बात के अंदर वो दिन आता है जी दिन वो धूमकेतु गिरने वाला था। मितवा ने ताकि के लिए पहले से एक मैसेज छोड़ रखा था, क्योंकि उसने ताकि के लिए एक डेट फिक्स कर दी थी ताकि मैं उसको डेरा को कभी नहीं का पता कि वो उसे पसंद करता है। लेकिन ये कम मितवा ने ताकि की बॉडी के अंदर रहकर कर दिया था ताकि वो समझ नहीं आता कि आखिर वो मिश्रा से बात क्या करेगा, क्योंकि आज तक उसने खुद की बॉडी में रहकर से कभी बात नहीं करी। जब वो तेरे से मिलने के लिए जाता है तो अकोटेरा शुरुआत अच्छी तरीके से समझ में ए जाती है कि ताकि बहुत बदला हुआ गरहा है, वो हमेशा जैसे गही नहीं रहा है, ऐसा गरहा है कि उसकी बॉडी के अंदर कोई और है। वहीं दूसरी तरफ मितवा बहुत ज्यादा इमोशन थी क्योंकि उसे बॉडी के अंदर रहने के लिए नहीं मिल रहा था। साथ ही में वो कहानी नाखानी ताकि वो पसंद भी करने लगी थी। रात होने पर ताकि मिसबा के नोट्स पढ़ना है जहाँ पे मिस वर्ल्ड लेकर गई थी कि आज रात धूमकेतु गिरने वाला है तो उसे जगह को जरूर देखना, लेकिन ताकि को ऐसा कोई धूमकेतु नजर नहीं आता। ताकि कंटीन यूएस ले मितवा को कॉल करने की कोशिश करता है, लेकिन वो कॉल नोट रीचेबल ले रहा था। वही पैरेलल और दुनिया के अंदर मिक्स हुआ आसमान के अंदर देखते हैं तो वहाँ पे धूमकेतु गिरना शुरू हो गए थे। इसी के साथ में पता चला है कि वो धूमकेतु इतनी ज्यादा स्पीड से ए रहा है कि वो अर्थ के नजदीक नहीं है, बल्कि अर्थ भी गिरने वाला है। वो धूमकेतु तकरीबन 21 टुकड़ों के अंदर बढ़ चुका है और वो सारे टुकड़े इस पूरी गांव के अंदर अलग अलग हिस्से के अंदर गिरने वाले हैं। अगली सुबह पता चला है कि ताकि की बॉडी के अंदर मिक्स हुआ कभी नहीं आई और इसी के साथ में बहुत सर टाइम गुजर जाता है, लेकिन कभी भी मितवा वापस लौट के ताकि की बॉडी में नहीं आई। ताकि को टेंशन हो जाती है क्या आखिर ये सब गड़बड़ हो कैसे रही है। ताकि की यादों के अंदर उसे गांव की जितनी भी इमेज थी वो सारी चीजों को ड्रॉ कर देता है, क्योंकि उसे किसी का नाम और किसी इंसान का नाम याद नहीं था। उसे ड्रा करे हुए विलेज को वो कई बार ढूंढने की कोशिश भी करता है कि आखिर यह विलेज कितनी दूर है उसके घर से, ताकि मितवा को ढूंढने के लिए अकेले ही जान वाला था। लेकिन तभी उसका एक फ्रेंड यहाँ पे पहुँच जाता है जो कि अपने साथ में मिस कुकुट खोजा को भी लेकर आता है और ये दोनों ही कहते हैं कि ताकि हम तुम्हारे साथ ही चलेंगे। कहा कि उसे एरिया के आसपास कहानी जगह पे ढूँढने की कोशिश करता है कि आखिर उसे गाँव का नाम क्या था या फिर वो गाँव उसे मिल जाए, लेकिन वो गाँव से कहानी भी नहीं मिलता। ये तीनों जब रेस्ट करने के लिए एक रेस्टोरेंट के अंदर बैठने हैं, तभी वहाँ की वेटर और वहाँ की शेफ उन स्केचेस को पहचान जाते हैं और कहते हैं कि यह स्केचेस तो मूर्ख है कभी। ताकि बहुत जोर से चिल्लाता है और कहता है कि हाँ मुझे तो वही जाना है, बिल्कुल ही तुम हो रही जाना है, जरूर वो यहाँ से बिल्कुल पास होगा ना। तभी यहाँ पे वो शेप वेट है इसी के साथ में डिफरेंस बताते कि तुम्हें पता नहीं 2013 के अंदर बर्बाद हो गया था, उसके ऊपर धूमकेतु गिरा था जिसके कारण एक साथ में कई लोग मारे गए थे। वहाँ पे अब कुछ भी नहीं बचा है। ताकि आप खुद इस चीज को चेक करने के लिए इस गाँव के अंदर जाता है, जहाँ पे उसे गाँव बिल्कुल पहले के जैसा ही दिखाई देता है, यानी कि इन सारी जगह पर वो आया था लेकिन ये पूरी जगह बर्बाद हो गई थी। होटल आने के बाद में वो इस गाँव के ऊपर गिर हुए धूमकेतु की साड़ी की सारी हिस्ट्री पढ़ना है, जिसके अंदर 500 लोगों की मौत के बड़े में लिखा हुआ था, हर एक शख्स का नाम लिखा हुआ था, जिसके अंदर उसे मिक्सी का नाम भी दिखाई देता है कि मिक्स हुआ तो तीन साल पहले ही माँ गई थी। ताकि जैसे ही अपने फोन को ओपन करता है कि उसने नोट्स लिखे थे तो नोट्स के अंदर जरूर उसने कुछ ना कुछ तो लिखा होगा, तो एकदम से वो साड़ी के सारे नोट्स गायब होना शुरू हो जाते हैं। ताकि को तो कुछ समझ नहीं आता कि आखिर ये सब कुछ हो क्यों रहा है। ताकि माँ चुका था कि अब उसे मैं कभी नहीं मिलने वाली है और इस सब कुछ बस एक सपना था, कुछ ही डर बाद में आई है। और ताकि के हाथ में बंधे हुए बैंड के बड़े में पूछती है तो ताकि कहते हैं कि मुझे कुछ धुंधली धुंधली सी आते हैं, मुझे अच्छी तरीके से याद नहीं है कि आखिर वो लड़की कौन थी और उसने मुझे ये बैंड क्यों दिया है, ताकि कोई ये समझ नहीं आता फिर वो लड़की कौन थी और उसने अपना बैंक क्यों दिया था। ताकि को अभी बिलीव नहीं था कि आखिर मिस हुआ माँ गई है। इसी के कारण वो अपने दोस्तों को लिए बिना ही एक नोट छोड़ के वहाँ से चला जाता है। उसे टेंपल के अंदर जी टेंपल के अंदर वो मिक्स हुआ की दादी और उसके छोटी बहन के साथ जय करता था। उसे पता था कि जब भी वो लोग उसे टेंपल के अंदर जाते थे रिचुअल वाले वाइन भी लेकर जय करते थे और वहीं पे रख दिया करते थे ताकि उसे जगह के लिए निकाल जाता है। और काफी ज्यादा फॉरेस्ट में निकालने के बाद आखिरकार पहाड़ी पे चढ़ते ही उसे वह बड़ा सा खड्डा दिखाई देता है, जिसके बिल्कुल बीचों बीच वही टेंपल बना हुआ था। और अब उसे लगे लगता है कि उसने जो भी चीज अपने सपनों के अंदर अच्छी थी वो बिल्कुल सच चीजें थी, वो कोई भी चीज सपना नहीं थी। इसके बाद मैं अब इस चीज तो क्लियर अच्छी तरीके से हो गई थी कि वो जी टाइमलाइन के अंदर है, वो 2016 के टाइमलाइन में है और जी समय वह मिस हुआ की बॉडी के अंदर आता था वह 2013 की टाइमलाइन थी। ताकि कोई यह भी समझ में आता है कि जी समय वो मिश्रा को कॉल कर रहा था वो 2013 के अंदर कॉल कर रहा था और तब तक वो मेरी गई थी। यही कारण था कि मैं सोनी कभी उसका कॉल ही नहीं उठाया। ताकि आप सीधा टेंपल के अंदर आ जाता है और वहाँ पर कुछ ना कुछ एविडेंस ढूँढने लगता है कि कहानी वह मित्रों को ढूंढ पे जहाँ पे उसे वही बॉटल्स दिखाई देती है जो कि उसने और मिसवाह की बहन ने राखी थी, तो उसमें से एक से पी जाता है और विश्व करता है कि बस एक मिसवा की बॉडी के अंदर चला जाए और सारी चीज ठीक कर दे, क्योंकि उसे पता है कि धूमकेतु के कारण पूरा का पूरा गांव बर्बाद हो गया है और अगर बस उसे एक मौका मिल जाए तो वो सबकी जान बचा सकता है। इसी समय एक बहुत बड़ा मेडिकल होता है, यानी कि सच में उसे एक और मौका मिल जाता है। ठीक नहीं देखते वो पेस्ट में चला जाता है जहाँ पे उसे मिक्स हुआ कि पैदा होने से लेकर अभी तक की लाइफ के बड़े में सब कुछ पता चला है कि आखिर वो उसे गांव के अंदर कैसे रहा करती थी। इसी के साथ में जब ताकि उसकी बॉडी में आया करता था तब यहाँ पे क्या क्या चीज हुआ करती थी और धूमकेतु।
वाले दिन क्या क्या हुआ था उसे यह भी पता चला है कि मिस हुआ खुद मिलने के लिए ताकि इसे टोक्यो भी आई थी, क्योंकि एक दिन बाद में धूमकेतु गिरने वाला था और मिस हुआ था कि से मिलने के लिए टोक्यो में आके एक ट्रेन के अंदर उसे देख भी लेती है, लेकिन तब तक 2013 चल रहा था, यानी कि ताकि की लाइफ के अंदर वो पीरियड आया ही नहीं था और ताकि कभी मितवा को पहचान ही नहीं पाया। इस कारण विद्रोह वापस से अपने गांव में चली गई थी। जान से पहले उसने अपना एक रिबन इस समय ताकि को दिया था और वो ही देबे ताकि के पास हमेशा से था, जिसके अगले सीन में दिखाया जाता है कि ताकि कोई एक बार फिर से मौका मिलता है जैसे मिक्स हुआ उठाती है तो इस बार मिक्स हुआ की के अंदर मितवा नहीं बल्कि ताकि थी और उसे पता था कि आज के दिन धूमकेतु गिरने वाला है, यानी कि उसे सबको बचाना है, पूरे गांव वालों को इन्फॉर्म करना है कि वो बस यहाँ से किसी सेफ प्लेस पे चले जैन। वो रेडी होकर बाहर आता है और बाहर आते ही सबसे पहले अपने ग्रैंडी एमए को कहता है कि हमें आज कुछ ना कुछ तो करना है। मितवा की दादी पहचान जाती है कि मिठुआ की बॉडी के अंदर मितवा नहीं है, है बल्कि कोई और है। इसी के कारण वो कहती है कि ऐसा हम लोगों के साथ काफी सालों से चला हुआ ए रहा है, ऐसा मेरे साथ में भी होता था और तुम्हारी माँ के साथ में भी होता था, लेकिन हमें बस अपने याद नहीं रहते थे। ताकि को लगता है कि अगर मैं यहाँ पे मितवा की बॉडी के अंदर हूँ तो फिर आखिर मिस हुआ कहाँ पे होगी। इसका मतलब है कि मितवा ताकि की बॉडी के अंदर उसे टेम्पल के अंदर गिरी हुई होगी। इसी के कारण ताकि फुल स्पीड के अंदर भगत है ताकि वो मितवा से मिल सके इस टेम्पल के पास में। या हम दूसरी तरफ ताकि को देखते हैं, जैसे उसे होश आता है तो उसे पता चला है कि उसकी बॉडी के अंदर मिक्स हुआ है, लेकिन 2016 के अंदर आखिर वो जिंदा कैसे हुई बाहर आई है। उसे पता चला है उसका पूरा का पूरा गांव बर्बाद हो गया है और कोई भी नहीं बच्चा, लेकिन उसे यह भी पता चला है कि ताकि उसे ढूंढता हुआ इस गांव तक पहुंच गया है, यानी कि वो सब कुछ जरूर ठीक करते का। एक तरफ से ताकि ए रहा था, वहीं पे दूसरी तरफ से मिक्स हुआ भी चिल्ला रही थी ताकि ये दोनों दूसरे से मिल सके। टाइमलाइन बदलने के कारण यह दोनों एक दूसरे को देख नहीं का रहे थे। एक वक्त ऐसा होता है कि जब शाम हो जाती है और शाम के वक्त ऐसी चीज भी अच्छी जा सकती है जो कि अभी तक कोई नहीं देख पता। शाम होने के साथ में ये दोनों आराम से खुद को देख पाते हैं, यानी कि 2013 और 2016 के टाइमलाइन बिल्कुल खत्म हो जाती है और ये दोनों भी एक दूसरे को देख पाते हैं ताकि वो बैंड वापस लौट आता है मितवा को कि जब तुमने मुझे ये बैंड दिया था तब मैं तुम्हें नहीं जानता था, लेकिन तब से मैंने इस बैंड को संभल के रखा है ताकि और मिक्स हुआ दोनों केतों को देख रहे थे, जिन्हें पता था अच्छी तरीके से कि आज रात ही पूरा गांव बर्बाद कर देगा, यानी कि इन दोनों को उसे गांव को बचाना है, लेकिन अगर यह दोनों वापस से एक दूसरे को भूल गए तो दिक्कत हो जाएगी। ये दोनों जैसे एक दूसरे का नाम लिखने वाले थे कि तभी यहाँ पे मितवा गायब हो जाती है, यानी कि वो पेस्ट के अंदर वापस चली जाती है और एक बार फिर से ताकि और मिठुआ एक दूसरे के नाम दोनों ही भूल जाते हैं कि आखिर इनके नाम क्या थे। फुल स्पीड से भगती है क्योंकि उसे आप खुद के टाउन को बचाना था। वो अपने दोस्तों को इकट्ठा करती है और एक प्लेन बनती है कि ये लोग पूरी शहर के अंदर पहले तो आर्टिफिशियल ब्लास्ट करेंगे और उसके बाद में लोगों को समझाएंगे कि साड़ी की साड़ी लोग इकट्ठे होकर स्कूल के असेंबली के अंदर जैन, क्योंकि एक वही प्ले जो कि बिल्कुल सेफली बैक गया था मैं जो अपने फादर के पास में भी चाहती है जो कि मेयर थे, लेकिन वो बात बिल्कुल नहीं समझते। उन्हें लगता है कि मैं सुबह बिल्कुल बचपन कर रही है और ऐसे ही लोगों से जगह खाली नहीं करवाई जा सकती। देखते ही देखते अब मेयर को भी ये बात समझ में आ गई थी जब वो खुद आसमान के अंदर देखते हैं कि धूमकेतु कई सारे हसन के अंदर बाढ़ चुका है और वो धीरे धीरे करके इस पूरे गांव के अंदर गिरने वाला है। इसी के कारण अब सारी लोगों को स्कूल असेंबली के अंदर शिफ्ट कर दिया गया था, यानी कि ताकि और मिठुआ दोनों ने मिलकर पेस्ट के सारे इवेंट्स को बादल दिया था और इसी के चक्कर के अंदर प्रेजेंट के अंदर यानी कि 2016 में सिचुएशंस बादल गई, कई सारे लोगों की जान बैक गई थी और जी भी एरिया के अंदर धूमकेतु गिरा था, वह पूरा एरिया खाली था। ताकि को अब जब वापस से मिक्स हुआ नहीं मिलती तो वो वापस से टोक्यो ए जाता है, जहाँ पे टोक्यो के अंदर उसे अभी भी रहा है कि वो कुछ तो चीज भूल रहा है, ऐसा तो कोई इंसान है जिसे वो हमेशा से ढूंढ रहा है। एक एन एक दिन उसे वो इंसान जरूर मिलेगा, लेकिन उसे यह नहीं पता कि आखिर उसे ढूंढना किसी है। पता चला है कि अब जब पेस्ट बादल गया था तो मैं वो अपनी पूरी फैमिली के साथ में तो क्यों ही शिफ्ट हो गई थी। साल गुजरते गए, कहानी आराम से पाँच से सात साल आखिर शिफ्ट हो जाती है। राखी के दोस्त यानी कि मिस यू को डेरा और उसकी फ्रेंड्स अभी भी के साथ में ही थे। यह लोग ढूंढा करते थे। एक दिन ताकि और मितवा दोनों अलग अलग ट्रेन के अंदर सफर कर रहे थे और ये दोनों एक दूसरे को देखते भी हैं और इन दोनों को देख के एक दूसरे को ऐसे लगता है कि जैसे इन दोनों ने पहले भी एक दूसरे को देख रखा था। इस समय ये दोनों स्टेशन पर उतरते हैं और दोनों एक दूसरे को ढूंढने के लिए भागते हैं। आखिरकार सीडीओ के पास ये दोनों एक दूसरे को मिल ही जाते हैं, लेकिन दोनों में ही हिम्मत नहीं थी कि आखिर ये दोनों एक दूसरे से बात क्या करें। लेकिन तब ताकि रुक जाता है और मैं सुबह को कहते हैं कि हम दोनों एक दूसरे से पहले कभी मिले हैं, क्या मैं तुम्हें जानता हूँ? तुम मितवारन गजाती है, क्योंकि उसकी भी माँ के अंदर ऐसा था कि वो ताकि कुछ जानती तो थी, लेकिन आखिर ढूंढना किसी है यह।